विदेश से लौटकर आया एक व्यक्ति गांव में कर रहा है organic खेती, कमा रहा है अच्छा मुनाफा, बेटी करती है प्रोत्साहित। jhunjhunu जिले का एक व्यक्ति इटली से वापस अपने गांव लौटकर कर रहा है organic farming. विदेश में रहते हुए जॉब की, पर जब मन नहीं लगा वह परिवार वालों ने वापस बुलाया तो गांव में लौटकर अब कर रहे हैं मिश्रित खेती और कमा रहे हैं अच्छा मुनाफा। आज हम बात कर रहे हैं विजय सिंह शेखावत के बारे में, जो कि वर्तमान समय में अपने गांव तोगड़ा में रहकर organic मिश्रित खेती कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि गांव में जब वह वापस लौटे तो उस समय उन्हें लगा कि अभी वो क्या करें। तब उन्होंने लोगों से विचार विमर्श किया तो उन्हें जानकारी मिली कि खेती में अब वह परंपरागत खेती न करके organic farming के साथ में मिश्रित खेती को भी अपना सकते हैं। तब उन्होंने अपने खेत में 600 मौसमी के, 600 कीनू के पौधे लगाए। साथ में ही उन्होंने 400 नींबू लगाए, 80 खजूर, 20 आंवले व 20 अमरूद के पेड़ उन्होंने लगा रखे हैं। वर्तमान समय में वह अच्छी खासी पैदावार कर रहे हैं। क्या नाम है आपका?
विजय सिंह शेखावत।
सर, कब से कर रहे हो ये आप ये?
ये मैं 2018 से कर रहा हूँ।
सर, कौन कौन से पौधे आपने अभी अपने खेत में लगा रखे हैं?
मैंने मौसमी लगा रखी है, नींबू लगा रखा है, किन्नू लगा रखा है, खजूर लगा रखे हैं, कुछ आंवले हैं और चीकू हैं, सीताफल है और अमरूद है और वो एक नाशपाती है।
सर, कितने मौसमी के कितने पौधे हैं, खजूर के कितने हैं?
मौसमी के 600 हैं, 600 किन्नू के हैं, 400 के लगभग नींबू होने चाहिए, 80 खजूर हैं,
टोटल कितनी दूर,
20 आंवले हैं और 20-25 के लगभग नाशपाती हैं, 20-25 ही चीकू हैं, 20-25 ही अमरूद हैं।
टोटल कितना बीघा में आपका ये फार्म है?
20 बीघा में है।
20 बीघा में है। तो मौसमी और ये जो कितने क्या साल का कितना क्या प्रोडक्शन इनसे हो जाता है?
अब मैं तो कैलकुलेशन लगाता नहीं, पर अच्छा खासा मैं संतुष्ट हूँ जितना भी हो रहा है।
जी।